मैं किताब पढ़ सकता था, तुम आज आ सकते थे, मैं फिल्म देख सकता था, हम लोग तेज़ दौड़ सकते थे, वे अच्छा गाना गा सकते थे, हम कल मैच जीत सकते थे। हेलो एवरीवन, तो आपने देखा कि अभी मैंने आपको जितने भी वाक्य बताए उन सभी वाक्य के अंत में सकता था, सकती थी, सकते थे, इस तरह के शब्द आ रहे हैं। तो इस तरह के सेंटेंसेस को हम इंग्लिश में कैसे बनाएंगे, किस तरह बोलेंगे, यही हम आज के इस वीडियो में सीखेंगे। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Use of could, could का यूज़ हम कैन के पास्ट के रूप में करते हैं, ठीक है, कैन के पास्ट के रूप में। अब कैन क्या है, सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सा कैन के बारे में बता देती हूँ। कैन का मतलब होता है सकता हूँ। जिस भी सेंटेंस के लास्ट में आता है सकता हूँ, वहाँ पर हम कैन का यूज़ करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मैं ये कर सकता हूँ, मैं ये कर सकता हूँ, I can do it, I can do it, मैं ये कर सकता हूँ, I can do it. अब अगर आपको बोलना हो मैं ये कर सकता था, मैं ये कर सकता था, देखिए आप सेंटेंस के लास्ट में क्या आ रहा है, सकता था। तो इस तरह के सेंटेंसेस के लिए हम Could का यूज़ करते हैं। मैं ये कर सकता था, I could do it, I could do it, मैं ये कर सकता था, I could do it. चलिए अब इसे रूल यानी कि नियम के माध्यम से समझते हैं। सकता था, सकती थी, सकते थे, इस तरह के वाक्यों के लिए हमारा स्ट्रक्चर होगा subject plus could plus verb की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। बहुत ही आसान है, ठीक है। तो चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स यानी कि उदाहरण के साथ इसे समझते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल है, मैं किताब पढ़ सकता था, I could read the book. मैं किताब पढ़ सकता था, I could read the book. तुम किताब पढ़ सकते थे, you could read the book. तुम किताब पढ़ सकते थे, you could read the book. हम किताब पढ़ सकते थे, we could read the book. हम किताब पढ़ सकते थे, we could read the book. Sita किताब पढ़ सकती थी, Sita could read the book. Sita किताब पढ़ सकती थी, Sita could read the book. Next example देखिए, मैं फिल्म देख सकता था, I could watch the movie. मैं फिल्म देख सकता था, I could watch the movie. हम लोग तेज़ दौड़ सकते थे, we could run fast. हम लोग तेज़ दौड़ सकते थे, we could run fast. तुम आज आ सकते थे, you could come today. तुम आज आ सकते थे, you could come today. वे अच्छा गा सकते थे, they could sing well. वे अच्छा गा सकते थे, they could sing well. हम कल मैच जीत सकते थे, we could win the match yesterday. हम कल मैच जीत सकते थे, we could win the match yesterday.
राम नदी में कूद सकता था। राम नदी में कूद सकता था। Ram could jump into the river. Ram could jump into the river. Ram नदी में कूद सकता था। Ram could jump into the river. तो फ्रेंड्स, हमने सीखा कि Could के साथ किस तरह से सिंपल सेंटेंसेस को बनाना है। अब हम इन्हीं सेंटेंसेस के साथ नेगेटिव में चेंज करना सीखेंगे। नेगेटिव सेंटेंस बनाने के लिए हमारा रूल होगा subject plus could plus not plus verb की first form plus object. Subject could not plus verb की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। ठीक है, एग्जाम्पल देखिए, मैं किताब नहीं पढ़ सकता था। I could not read the book. मैं किताब नहीं पढ़ सकता था। I could not read the book. Sita किताब नहीं पढ़ सकती थी। Sita could not read the book. Sita किताब नहीं पढ़ सकती थी। Sita could not read the book. मैं फिल्म नहीं देख सकता था। I could not watch the movie. मैं फिल्म नहीं देख सकता था। I could not watch the movie. वे अच्छा नहीं गा सकते थे। They could not sing well. वे अच्छा नहीं गा सकते थे। They could not sing well. Ram नदी में नहीं कूद सकता था। राम नदी में नहीं कूद सकता था। Ram could not jump into the river. Ram could not jump into the river. Ram नदी में नहीं कूद सकता था। Ram could not jump into the river. ठीक है, तो हमने देखा कि सिंपल सेंटेंसेस को नेगेटिव में चेंज करने के लिए Could के बाद हम नॉट का यूज़ करते हैं। ठीक है, यहाँ तक समझ में आ गया, क्लियर है। अब हम इन्हीं सेंटेंसेस को इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस यानी कि प्रश्न के रूप में बनाना सीखेंगे। तो हमारा सेंटेंस क्या था? मैं किताब पढ़ सकता था। सेंटेंस क्या था? मैं किताब पढ़ सकता था। अब इसका क्वेश्चन फॉर्म में कैसे बनेगा? क्या मैं किताब पढ़ सकता था? क्या मैं किताब पढ़ सकता था? तो इस तरह के सेंटेंसेस को बनाने के लिए हमारा रूल होगा could plus subject plus verb की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। सब कुछ वैसा ही रहेगा, बस सब्जेक्ट बाद में और Could पहले आ जाएगा। ठीक है, बस क्या करना है, Could को सबसे पहले लिख देना है, उसके बाद बाकी सब। ठीक है, एग्जाम्पल देख लेते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल है, क्या मैं किताब पढ़ सकता था? Could I read the book. क्या मैं किताब पढ़ सकता था? Could I read the book. क्या सीता किताब पढ़ सकती थी? Could Sita read the book. क्या सीता किताब पढ़ सकती थी? Could Sita read the book. क्या मैं फिल्म देख सकता था? Could I watch the movie. क्या मैं फिल्म देख सकता था? Could I watch the movie. क्या वे अच्छा गा सकते थे? Could they sing well. क्या वे अच्छा गा सकते थे? Could they sing well. क्या राम नदी में कूद सकता था? Could Ram jump into the river? क्या राम नदी में कूद सकता था? Could Ram jump into the river? Could Ram jump into the river? तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की क्लास। आई होप कि आपको आज की क्लास अच्छी लगी हो, अच्छे से समझ में आई हो। अगर हाँ तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए मैं अंग्रेज़ी सीख सकता था, मैं अंग्रेज़ी सीख सकता था, इसे इंग्लिश में कैसे ट्रांसलेट करेंगे। और इसी तरह की और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.